इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
मुलव्विस हो सकता है, लिहाजा इसलिए पाकिस्तान भी सिक्योरिटी का इंतज़ाम रखता है हाफिज़ सईद के लिए। आज का दिन का इंतखाब क्यों किया गया और ये धमाका किस नौइयत का था, पहले आप धमाके को देख लें। इस धमाके में अब तक जो लोग जाँ बहक हुए उनकी तादाद तीन है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। चौबीस लोग ज़ख्मी हुए जिनमें आठ की हालत तशवीशनाक है, सोलह की हालत ख़तरे से बाहर है और कोई बीस किलो के आसपास बताया जा रहा है कि धमाका खेज़ मवाद को एक गाड़ी में यहाँ पहुँचाया गया है और इस गाड़ी में जो डिवाइस लगाई गई थी धमाका करने के लिए, उसके हवाले से इब्तदाई तौर पे दो इत्तलात हैं कि वो रिमोट कंट्रोल भी हो सकती है और वो एक ऐसी डिवाइस भी हो सकती है जो खुदकार डिवाइस हो और टाइम डिवाइस हो कि इतने अरसे के बाद या इतने टाइम के बाद ये फट जाएगी। टारगेट क्या था? आज के दिन, आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट था। आज के दिन हाफिज़ सईद साहब की पेशी थी, क्योंकि उनके मैंने आपको बताया कि मुकदमात अदालत में है और वो अदालतों के अंदर अपने मुकदमात को फेस कर रहे हैं, जिनमें से बहुत सारों में उन्होंने अपने आप को सच्चा साबित किया है भारतीय इल्ज़ामात के मुकाबले में। तो हाफिज़ सईद साहब जो हैं उनके ऊपर क्योंकि अदालत में केसेस हैं वो उनको आ, फेस कर रहे हैं। अब बजाय इसके कि अदालतें फ़ैसला करें चीज़ों का, दहशतगर्दी का ये वाक़या सिर्फ एक दहशतगर्दी है और कुछ नहीं है। यानी कानून को हाथ में लेना, ख़ुद से फ़ैसला करना, अटैक करना, ना ये दानिशमंदी है और ना इससे कोई लड़ाई रुकेगी और ना इससे किसी का भला होगा। अदालतें मौजूद हैं, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया जाए, सबूत फराहम किए जाएँ और उनकी बुनियाद के ऊपर फ़ैसला हो, यही पूरी दुनिया का कानून कहता है। अब हाफिज़ सईद साहब की आज पेशी थी और बहुत ज़्यादा इम्कानात ये हैं कि इस गाड़ी को उनकी गाड़ी के करीब उड़ाया जाना था। मेरी इतला के मुताबिक हाफिज़ सईद साहब जिन गाड़ियों में ट्रैवल करते हैं या जिस गाड़ी के अंदर वो ट्रैवल करते हैं वो बुलेट प्रूफ गाड़ी है, वो मजबूत गाड़ी है, नॉर्मल गोली उसके ऊपर अटैक नहीं कर सकती। लेकिन जिस नौइयत का ये धमाका था इसमें बॉल बैरिंग भी थे और जो टेक्नोलॉजी है वो इतनी ज़बरदस्त थी और इतनी ज़ोरदार थी कि वहाँ ज़मीन में कई फुट गहरा एक गड्ढा पड़ गया और बहुत चौड़ा भी था। आसपास की इमारतों के शीशे और गाड़ियों के शीशे टूट गए। एक बैंक मैनेजर से मेरी मुलाकात हुई जो बिल्कुल साथ ही बैंक है, उसके मैनेजर से मेरी मुलाकात हुई, उसने बताया कि हमें एक मिनट तक तो सब माउफ हो गया था, हमारे बहुत सारे लोग बात नहीं कर पा रहे अभी तक, वो ट्रॉमा में हैं। और उसने खुद बाहर निकलकर लाशें और ज़ख्मी देखे हैं बहुत बुरी हालत में। और वो एक माली के बारे में बता रहा था कि वो माली यहाँ पे मौजूद रहता था और जब मैं बाहर निकला तो वो क्यारी में काम कर रहा था, वहीं पे उसका, उसकी जान निकल गई, वो वहीं पे शहीद हो गया। तो इंतहाई अफसोसनाक वाक़या। हाफिज़ सईद साहब इसमें अगर ये कहा जाए कि बच गए हैं या बाल बाल बचे हैं तो ये कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि प्लान ये अटैक उनके ऊपर किया गया था और टारगेट उनको बनाया जाना था। बुलेट प्रूफ गाड़ी के बावजूद इतनी बड़ी नौइयत का धमाका बहुत हद तक डैमेज कर सकता है, बल्कि बुलेट प्रूफ गाड़ी शायद इसको ना रोक पाए, उसके अंदर बैठा हुआ आदमी शायद सरवाइव ना कर पाए जिस शिद्दत का ये धमाका था। अब भारतीय अखबारात इसको कैसे ले रहे हैं, यहाँ से आपको आइडिया हो सकता है, क्योंकि बड़ी अग्रेशन के साथ, यानी पाकिस्तान ने अभी उस तरह रिपोर्ट नहीं किया था, भारतीय तमाम अखबारात ने इसको मेन हेडलाइन बनाया। और फिर जमातुद्दावा चीफ हाफिज सईद हाउस के बाहर उन्होंने लिखा कि powerful car bomb blast outside Jamaat-ud-Dawa chief Hafiz Saeed house kills three in Lahore. ये द इंडियन एक्सप्रेस ने इसको छापा खबर को, इसको द हिंदू ने छापा खबर को, इसको इंडिया न्यूज़ रिपब्लिक ने छापा इस खबर को, इसको जी न्यूज़ ने छापा, डीएनए ने छापा और इसको टाइम्स नाउ इंडिया ने छापा, इसको एवियन न्यूज़ ने, तकरीबन भारत के तमाम न्यूज़ चैनल्स ने, अखबारात ने इसको मेन हेडलाइन के अंदर जगह दी है और उन्होंने इसको सेलिब्रेशन वाले अंदाज के अंदर निकाला है। यानी अदालत को एक तरफ रख के, कानून को एक तरफ रख के भारत जो है वो एक अटैक को सेलिब्रेट कर रहा है। इस वाक़े के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ेगी और डेफिनेटली बढ़ेगी। उसकी वजह मैं आपको ये बता देता हूं कि क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जितने भी दहशतगर्द ग्रुप माजी में रहे हैं उनमें से किसी ने भी इस धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की और तमाम उंगलियां भारत की तरफ उठ रही हैं। पाकिस्तान के जो
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है समाप्त। आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो कल लाहौर में हाफिज़ सईद के घर के करीब एक धमाका हुआ था, जो कि बहुत ज़ोरदार धमाका था, जिसको लेकर इंडियन मीडिया ने ये कोट किया था कि ये एक हमला हाफिज़ सईद के घर पर हुआ है, मतलब घर के करीब ही हुआ था और इस हमले में हाफिज़ सईद बाल बाल बचा। लेकिन पाकिस्तान में उस पर उस वक्त सोशल मीडिया में जो पत्रकार पाकिस्तान के थे वो ये कह रहे थे कि ये हाफिज़ सईद के घर से काफ़ी दूर है और ये और वो, मतलब ऐसी झूठ बातें हैं, ये सब कुछ नहीं है, फेक है। लेकिन हुआ ऐसा कुछ कि जो हाफिज़ सईद का बॉडीगार्ड है वो मारा गया। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि ये हाफिज़ सईद का बेटा है ताहा सईद, ये देखने गया था उस बॉडीगार्ड को और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इनके कपड़े हैं इन पर खून के दाग भी हैं। यानी ये हमला हाफिज़ सईद के बहुत करीब करीब हुआ था, या तो मिस मिस हो चुका था, मतलब हाफिज़ सईद वहाँ पर था नहीं या जो भी कुछ हुआ ये सक्सेसफुल नहीं हुआ। तो दोस्तों मुझे लगता है ये हमला डेफिनेटली पाकिस्तान की ही लोगों ने, मतलब वहाँ की आईएसआई या पाक आर्मी ने करवाया है, क्योंकि इंडिया ऐसा क्यों करेगा। इंडिया को अगर हाफिज़ सईद को मारना है तो फिर तो इंडिया के पास ये एक अच्छा खासा ज़िंदा एसेट है जिसको लेकर इंडिया यूएन और इंटरनेशनल ऐसे कई प्लेटफॉर्म जहां पर बार बार इनका नाम लेकर पाकिस्तान वैसे ही बैकफुट पर रहता है, अगर इनको मार देगा कुछ दिन बाद ये भूल जाएंगे लोग और फिर पाकिस्तान पाकिस्तान को भी एक फ्री हैंड मिल जाएगा कि हाफिज़ सईद तो अब मर गया, अब तुम किसका नाम लोगे। तो पाकिस्तान को बैकफुट में रखने के लिए इंडिया हाफिज़ सईद को डेफिनेटली नहीं मारेगा। ये हमें पता है कि ये छब्बीस ग्यारह में जो जिहादी तैयार किए गए थे ये इसी के मदरसे से किए गए थे और ये इसने कई बार कबूला भी है और कश्मीर में जो जिहाद वगैरह होता है इसके पीछे भी इसका हाथ है, ये सब तो चीज़ें पता है हमें। लेकिन दोस्तों उन जिहादियों को कश्मीर में जो एंटर करते हैं उनको डेफिनेटली हमारी आर्मी उनको मारती है। और हम एक चीज़ करना चाहते हैं कि दोस्तों जो वो मतलब हाफिज़ सईद को अगर हम मारेंगे तो हमारे पास एक एसेट नहीं रहेगा जिसको लेकर हम दुनिया भर में पाकिस्तान को टारगेट करते हैं। लेकिन जिसने भी ये हमला करवाया है डेफिनेटली ये इंडिया का पाकिस्तानी मीडिया आज नाम लेने लगी कि इंडिया, और अगर हाफिज़ सईद मर भी जाता तो इसमें भारत को तो फ़ायदा क्या, भारत में जो बेचारे एक सौ अस्सी नब्बे लोग मारे गए थे, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है छब्बीस ग्यारह में, और कितने लोग मारे जाते हैं इनके जिहादियों से कश्मीर में, उन लोगों के परिवार को तो डेफिनेटली एक बहुत ये ट्रिब्यूट होता। लेकिन ये हमला मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के ही सीक्रेट एजेंसी का काम है। आपको क्या लगता है comment बॉक्स में लिखें। यहाँ पर ये वीडियो होता है समाप्त। जय हिंद।